कि दोस्तों नुमस्कार आज मैं आपको कुछ अपना कलेक्शन दिखा रहा हूं जो कि कि 25 से 30 साल पुराना है कि जब मेरे फादर कि फूलो की फार्मिंग करते थे तो तब से पेड हमने लगाए हुए हैं और इनको अब बाद में इनको शेफ देनी कर दो किए तेरह 14 साल से लगबक शेप में आ गये हैं तो देखो शुरुआत कर रहे हैं यहां से यह देखो फड़ा से मैं आपको बताता हूं कि पेड को मैं टेपर कैसे करेट करते हैं जैसे हमने फूल गिरो कर लिया यहां से फिर इसको यहां से कट किया इसमें फिर न्यू करेंड करने के लिए जो एज लगती है जो बहुंताई बनने में जो एज जाती है वह मेश को कर आप बल्क में करोगे इस चीजे तो आपको मिलगा अगर आप कम पृष लाओं तो बहुत में करो मैंने तो चारप अगार त्यार करे हुए हैं हम पहले फूलों की खेती करते थे 94 95 के करीब गलाडोलस की तो तब हमने ये वराइटी फाइकस टाइगर बार्क बाहर से हमने बंगाई थी तो हमने इस पर काम करना शुरू किया और आप इसका रिजल्ड देखो मेरे 100 के करीब तो मेरे बिल्कुल रेडी हो गए है और हमने छोटे बड़े सम मिलाके 45,000 से ज्यादा मैट्रेयल त्यार है हमारा ये देखो आप इनकी एज आपको दिख रही होगी इनके बार्क से बार्क भी काले हो गए है ये देखो क्या टेपर है क्या संदार है अगर बहुंसाई के अंदर आप बल्क में चीजे करेट करोगे तो आपको मजा आएगा आपकी जनरेशन टू जनरेशन पैसे कमा सकती है उसमें कि दूसरी कंटि इसमें क्या होता है तैवान वगे टाइवान-जापाण में जनरेशन की जनरेशन काम करती है तो अगर आपको पता है विसकी की तरह और इस गोल्ड जितनी पुरानी वाइन है उतनी अच्छी उतनी उसके बैनेफेट्स हैं उतनी अच्छी होगी हो तो नहीं उसके rate जादा होंगे, तो bonsai अगर आपका sale भी नहीं हो रहा, तो उसमें आपको टैंसल लेने की कोई जवत नहीं है, जितना पुराना होगा, उतना ही महाँगा भी होगा, क्योंकि save अच्छी होती चली जाएगी, तो दोस्तो, आज मैं इसा YouTube पे डालता हूं, और मैं इसका content देता हूं, old is gold, like wine, bonsai is old is gold, तो दोस्तो, थोड़ा support करो, और अगर आपको कुछ जानकारी चाहिए, तो आप हमारे number पे contact कर सकते हो, 9650-988-188, मेरा number है, 9650-988-188, अगर phone नहीं उठता, तो आप WhatsApp कर सकते हैं, तो मैं reply करूंगा उसका, तो दोस्तो, धन्यवाद,